बिहार में कोरोना काल में ऐतिहासिक विधानसभा चुनाव 3 चरणों में होना है। 10 नवंबर को यह भी तय हो जाएगा कि कौन होगा सूबे का अगला मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने 6 बार बिहार सीएम की पद की शपथ लेकर एक कीर्तिमान स्थापित किया है। बिहार में जब जातीय राजनीति अहम मुद्दा हुआ करती थी, नीतीश ने विकास को मुद्दा बनाया था और 24 नवंबर 2005 में सूबे के दूसरी बार पूर्ण बहुमत के साथ मुख्यमंत्री बने थे। उसके बाद से वो लगातार बिहार के मुख्यमंत्री के पद पर आसीन हैं। लोगों का मानना है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार एक काफी मजबूत नेता हैं, जिन्होंने अपने राज्य की तरक्की के लिए कई महत्वपूर्ण काम किए हैं। इनका नाम हमारे देश में एक साफ छवि वाले नेताओं में गिना जाता है और इनकी छवि एक धर्मनिरपेक्ष नेता की भी बनी है। नीतीश कुमार का जन्म 1 मार्च 1951 में हुआ था और वो एक इंजीनियर हैं। 69 साल की उम्र में भी वो काफी एक्टिव और दृढ़ संकल्प नेता हैं। नीतीश कुमार के पिता कविराज राम लखन सिंह एक वैद्य थे और देश की आज़ादी में भी हिस्सा लिया था। साल 1973 में नीतीश कुमार की शादी हुई थी। उन्हें एक बेटा भी है जिनका नाम निशांत कुमार है। नीतीश की पत्नी एक अध्यापिका हुआ करती थी और साल 2007 में उनकी पत्नी का स्वर्गवास दिल्ली में हो गया था। नीतीश ने अपनी राजनीति की शुरुआत जयप्रकाश नारायण के आंदोलन में भाग लेकर की थी। नीतीश कुमार ने बिहार विधानसभा चुनाव में पहली बार 1985 में जीत हासिल की थी। नीतीश 3 मार्च 2000 को पहली बार बिहार के मुख्यमंत्री बने, मगर बहुमत नहीं होने की वजह से महज 7 दिनों में ही 10 मार्च को इन्हें यह पद छोड़ना पड़ा था। फिर 24 मार्च 2005 को बिहार विधानसभा चुनाव में जीत के साथ ये दोबारा सीएम की कुर्सी पर आसीन हुए। इस बार ये पूरे 5 साल तक मुख्यमंत्री बने रहे और इन्होंने बिहार के विकास के लिए कई सारे काम किए, जिसमें बिहार में सुशासन और विकास के ही चलते इन्हें सुशासन बाबू और विकास पुरुष कहा जाता है। नीतीश ने जाहिरी तौर पर कभी भी जातीय राजनीति नहीं की और विकास के बल पर ही वोट मांगा। यही वजह रही कि साल 2010 में फिर नीतीश के नेतृत्व में एनडीए की सरकार बनी और नीतीश कुमार ने 26 नवंबर 2010 को सीएम पद की शपथ ली। इस बीच इन्होंने लोकसभा चुनाव में जदयू की खराब प्रदर्शन की नैतिक जिम्मेदारी लेते हुए पद से मई 2015 में इस्तीफा दे दिया और जीतन राम मांझी को मुख्यमंत्री की कुर्सी सौंप दी थी। तब जीतन राम मांझी जदयू में हुआ करते थे। हालांकि फिर पार्टी के अनुरोध पर नीतीश ने फिर से पदभार संभाला और मुख्यमंत्री पद की शपथ 22 फरवरी 2015 को ली। इस बीच वो एनडीए से अलग हो गए थे और साल 2015 में राजद के साथ मिलकर विधानसभा चुनाव लड़ा और जीत हासिल की और 20 नवंबर 2015 को सीएम पद की शपथ लेकर मुख्यमंत्री बने।
मगर सरकार चल नहीं पाई और करीब 18 महीने बाद नीतीश ने राजद को छोड़कर वापस एनडीए में शामिल हो गए और सरकार बनाई और छठी बार सीएम पद की 27 जुलाई 2017 को शपथ लेकर बिहार में सबसे अधिक बार शपथ लेने वाले मुख्यमंत्री बन गए। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने 6 बार मुख्यमंत्री पद की शपथ के साथ अपने कार्यकाल के 15 साल पूरे कर लिए हैं और इस बीच ये भी साबित किया है कि वो जिधर रहे जीत उसी पाले आई है, चाहे वो राजद के साथ महागठबंधन हो या बीजेपी के साथ। मुख्यमंत्री रहते हुए इन्होंने अपने राज्य के विकास के लिए कई सारे काम किए हुए हैं और इन्हीं कार्यों के लिए इन्हें कई अवार्ड भी दिए गए हैं, जिसमें साल 2010 में फोर्ब्स नामक मैगजीन ने नीतीश को person of the year award से सम्मानित किया था। Live Cities से मैं शादाब मलिक। देखते रहे हमारा वीडियो, हम देते रहेंगे बिहार राजनीति से जुड़ी जानकारियां। अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें, साथ ही Facebook पेज को लाइक करना ना भूलें।